तो वेडियो के एंड तक देखते रहिए अगर वेडियो पसंद आए तो प्लीज इस वेडियो को लाइक करें और जो लोग चैनल पनाई है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो वेडियो को सुरू करते हैं बिना टाइम वेश्ट के अगर नहीं है तो उसकी लिएक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आपको पैंसिल के बगल वाली आइकन पर टैप करना है और इंपोर्ट इमेज पर किलिक करके अपनी फोटो को सेलेट कर लेना है फोटो सेलेक्ट हो जाने के बाद यहां से फोटो को डन कर देना है देन पैंसिल वाली आइकन पर टैप करना है और इस हाइड इरेज वाली ब्रस को सेलेट कर लेना है इसकी सेटिंग पर किलिक करना है और इसकी अमाउंट को 100% रख लेना है और साइज को आप अपने अकॉ तो गाई जल्दी से मैं फोटो का बैक्राउंड रेज कर लेता हूं तो कर लुआ लिए मैं तो का बैक्राउंड दोका बैक्राउंड़र। झाल दो कि अधिता हूं तो कि अधिताउंड़र्ण मैं लोग आटी आ विए बेक्ग्राउंड रिलेज हो जाने के बाद फिर से पैंसिल वाली आईगन पर टैप करना है और फोडो स्मूथ करने के लिए इस वाली ब्रस को स्लैट कर लेना है इसकी सेटेंग पर किलिक करना है और इसकी फिलो को 3 परसेंद को 4 परसेंद रख लेना है दन फोडो को जुमकर ना और अपनी स्किन पर इसकी स्परकास द्रो कर लेना है करुप लेना है जब लेक जा आपन झाली ब्लूप ट्टस्तों है तो को जी वालगन में पर लेना है और दो को पुमकर को जाया से वाल्राव कर रसे नाजाओने कर या नाजाद कर दो पर लेना उन्हाला आ है तो झाल झाल तो फोटो स्मूथ हो जाने के बाद एक empty layer को create कर लेना है और उसकी opacity को 35% रख लेना है और soft light कर लेना है और इसकी color को white रख लेना है then pencil वाली icon पर tap करके इस वाली brush को select कर लेना है और अपनी पूरी skin पर इस draw कर लेना है झाल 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 तो जाने के बाद यहां से फोटो को save कर लेना है और next step में इसको light room app में open करना है इसकी भी link आपको description में मिल जाएगी so guys यहां पर आपको सबसे पहले light value option पर click करना है और इसकी exposure को बढ़ा लेना है और इसकी contrast को भी बढ़ा लेना है और highlight को कम कर लेना है और shadow को भी बढ़ा लेना है और white को कम करना है और black को बढ़ा लेना है तेन कलर वाली ओप्शन पर टेप करना है और मिक्स पर जाना है और रेड वाली कलर की लुमिनेंस को बढ़ाना है और सिचुरेशन को थोड़ा बढ़ा लेना है देन औरेंज वाली कलर पर जाना है और इसकी सिचुरेशन को माइनस करना है और लुमिनेस को 40% रख लेना है और गिरीन वाली ओप्सन में जाकर इसकी सिचुरेशन को बढ़ाना है और लुमिनेस को भी बढ़ा लेना है फिर बिलू वाली ओप्सन में किलिक करना है और इसकी ह वाले option पर क्लिक करना और sharpness को बढ़ा लेना है और noise reduction को भी बढ़ा लेना है और contrast और color noise reduction को भी बढ़ा लेना है तैनnant अप्टिक्स बाले option पर किलिक करना है और दोनों option को on कर लेना है अब masking बाले option पर किलिक करना है तैन plus बाले icon पर टयफ कर कि brush को select कर लेना है इसको अपने lips पर draw कर लेना है अब इसके कलर वाले option पर जाना है और इसके कलर को pink कर लेना है और इसकी situation को बढ़ाना है टिंट को बढ़ाना है और टेंपरेचर को पूरा हाई कर लेना है और यहाँ से फोटो को डन कर लेना है तो गाईस आसा करता हूँ आपको यह वेडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी होगी तो वेडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें और एक प्यारा सा कमेंट करें तो गाइस मिलते हैं नेस्ट वीडियो में